चीनी घुसपैट और तवां के मुद्दे पर संसद में विपक्षी दलों का हंगामा जारी मोदी सरकार से पूछे तीखे सवाल ये नारेवाजी है मोदी सरकार के खिलाब ये बिरोध प्रदर्शन है कॉंग्रेस का जिसमें सोनिया गांधी मलिकार जुन खड़गे समेथ दूसरे दलों के नेता भी शामिल है दरसल सदन के शितकालिन सत्र में तवां का मुद्दा लगातार उठाया जा रहा है विपक्ष लगातार संसद में चीन के मुद्दे पर चर्चा की मांग कर रहा है दूसरी तरफ सत्ता पक्ष के सांसद कॉंग्रेस अध्यक्ष मलिकार जुन खड़गे के बीजेपी और आरेसेस पर दिये गए बयान को लेकर माभी मांगने की मांग कर रहे हैं इसके चलते सदन में गतिरोत जारी है इसी बीच बुद्वार को एक बार फिर से बिपक्षी दलों ने चीनी घुसपैट और मुल ब्रधी के मुद्दे पर चर्चा के लिए नोटिस दिया लेकिन सरकार ने चर्चा से इंकार कर दिया जिसके बाद कॉंग्रेस समेथ दूसरे विपक्षी दलों ने सदन से वॉक आउट कर दिया वड़ी बात यह है कि तवान के मुद्दे पर सदन में चर्चा की मांग के बीच सत्ता बक्ष और विपक्ष के बीच हंगामा हो रहा है कॉंग्रेस सांसत शशित हरूर के मुताबिक सरकार को सदन में सच्चाई जरूर बतानी चाहिए The Indian Army, there's no question of insulting. We are full of admiration for the courage of the Indian Army, the risks they have taken to stand up for our security and the amazing work they have done even very recently last week in the Tawang incident in Yangtze. It was the Indian Army that gave the Chinese infiltrators a bloody nose and sent them away. So I don't think that there is any question of criticizing the Army. The question is about the political leadership of the country. Why won't they be doing their job of being politically accountable to the nation? दूसरी तरब J.U. सांसत ललन सिंग ने भी केंदर की मोदी सरकार पर बड़ा हमला किया है. ललन सिंग ने कहा है कि चीन लगातार घुसपैट कर रहा है और मोदी सरकार देश से सच्चाई छिपाने में जुटी है. अंदुस्तानी बॉर्डर में सदन शर्वच है और सदन में इस बात पर पूर्णतफ पूरी स्थिति की जानकारी सरकार को देनी चाहिए. अगर कोई इतराज है तो इसका मतलब है कि दाल में कुछ काला है. इसलिए सरकार चर्चा नहीं करना चाहती है. हम लोग की मांग है कि सरकार इस पर जवाब दे, बताए और उस पर चर्चा है. बताते चलें कि 9 दिसंबर को रुनाचल प्रदेश के तवांग में भारतिये और चीनी सेनिकों के बीच जड़प हुई थी. इस घटना के बाद देश में सियासी हंगामा बढ़ गया. संसत के शित कालिन सत्र में भी तवांग के मुद्दे को लगातार उठाया जा रहा है और सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच गतिरोध जारी है. इस कबर में फिलहाल इतना ही अपडेट्स के लिए देखते रहे ये One India Hindi.